तो हेलो तो दोस्तों आप सभी को मेरा प्यारवरा नफशकार मेरा नाम है हिमान्सू और आप देखरें अपना यूटूब चैनल पहाडी ब्लोगर थमनेल और टाइटल को देखकर आप लोगों को पता ही चल गया होगा आज के हमारी यातरा होनी वाली है उत्राखन के पांच फ्लेग मार्च करते हुए भी आपको नजर आएंगे यह फ्लेग मार्च चुनाव के अवनिस के लिए और लमगाओं से थोड़ी दूर पे यहां पर एक छोटा सा गाओं पड़ता है नोगर जहां से दो रूट करते हैं एक रूट उपड के लिए जो उतरकासी से जाता है और हमको जाना है निचे वाले रूट यानि कंडियाल गाओं वाले रूट पे इस रूट से जाते हुए आपको पांच या छे किलमेटर का कम फासला तैक करने को मिलता है में पहूंच गया हूँ कंड्यावाँ वाले रूट पर हमको जाना है मुख्यम, तो थोड़ा सा यहां पर मुख्यम के तरब नकटा है, लेकिन मैं आया थोड़ा सा दिक्कत यह बाटार है, यह जो निचे वाला रूट यह वाला आपको दिखाई दे रहे, यह है रातलदार और इधर से भी रूट जाता है उत्रकाषी के लिए और इस बेंड के बीचे, इस पहाड़ी के बीचे कोडार और वहां से फिर मुक्यम के लिए जाते हैं यह वाला है सोट रूट और फिलाल हमने अपनी गाड़ी यहीं पर खड़ी कर दिये क्योंग यहां से वापिस जाना है और निच्चे पर हमें यह रूट मिलेगा तो फिर इस रूट से जाना है यहां ठंड भी काफी जादा है यह है मुख्यम का सुन्दर सगाओं जहां आज हम रात को यहीं रुकने वाले हैं और आपको जो वीडियो में दिखाय दे रहे हैं इसको कहते हैं कोठार जो की पूरा लक्णियों का बना हुआ रहता है तो सुवे के साड़े चार हो गया है टाइम और सुवे के नजारे में मंदिर के दर्शन बहुती अद्वत जो आपको यह तीन लाइटें दिखाय दे रहे होगी उस टोपी पे हमने कल सुवे अपनी यात्रा तैकरनी हैं तो आप सुभी को गुड मॉर्निंग तो सुवे के 6 बज्गें हैं और प्यारी सी दूप खिल सुकी है आपको जो नजार आ रहा होगा इसको कोठार कहता है जो की धान अनाज को इस्टोर करने के रूप में काम करता है और यह मुख्यम का सुंदर सा गाउं और आस्मान आज पूरा साप है और कोठार जो की पूर लकडियों का बना भा रहता है हमको जाना है मंदिर के आज उपर वाली चोटी पे तो यहां से हमारी सपर की सुरवात होती है तो अगले दिन की सुरवात हो गई है आप सुभी को गुड़ बॉर्णिंग मैं हूँ आपके साथ हिमान सू और मेरे पिछे आप जिसे देख रह है तो यह कुछ इस परकार से बना गया है पूरा लकडिक है उपर पटाल इसमें यानि पत्थर और इसमें बहुत चोटी से दर्वाज होते हैं लगवत इतने निक्षे और इसमें जो रखा जाता है रासन नाज गया हूं कुछ भी तो इसमें नो गांजे यानि नो अलग- रखाने जिसमें नाज चावल धान रखते हैं यह मुखिम मुखिम का सुन्दर सा गाउं और हमको जाना है अभी उस टोप वाली पहारी में जहां पर आपको हल्किसी बरब दिखाए देरी होगी उदर है सत्रंज और उपर है यहां सडक जहां पर आपको टावर दिखाए द मंदिर है जहां की भगवान सेम नाग राजा यानि नाग राजा देवता की डोलिया रखी जाती है तो यह है गाउं के अंदर का मंदिर सोचा कि आप लोगों को गाउं के अंदर का मंदिर भी दिखा लेता हूँ क्योंकि अधिकतर लोग सिरिफ उपर पहाडी वाला टॉप बंदिर ही देख पाते हैं गाओं के अंदर का यह छोटा समंदिर यह संदर समंदिर साइदी आप लोगों ने इससे पहले कभी देखा होगा तो अभी हम पहुंच चुकिये हैं जहां पर गाड़ी का आखरी मुकाम आता है आखरी मुकाम यहनि यहां से उपर हमें पैदल मार्गी करना होगा इस मैदान में मेला का आयोजन होता है हर तीन साल में और चविस्टि समर को तो यहां से हमने अपना पैदल मार्ग सुरू करना है जिसकी दूरी यहां से मंदिर तक 2-2 km और किलूम化 होगी यहां का रस्ता मुक्हिम मंदिर पर जाने का चीमनागराजा मंदिर में जाने का और रस्तों पर आपको यहां बर्व पड़ी मिलेगी अभी क्योंकि अभी हां का जो टम्परेचर है वो है आठ डिग्री और यह है कुछ रस्तों का न जा रहा जब यहां बारे सोती है तो लाइव श्नोफोल और पूरा रस्ता बर्ब से डखा हुआ रहता है खास कर सर्दियों के सीजन में और आगे आगे एक मेरे छोटा सा भांजा आ रहा है मेरे साथ और मेरे चाते जी का लगा तो हम तीनों आज मंदिर करनेैं काफी समय से हमने सो चाता और आखिरकार भगवान नागराजा दिप्षक के कितवा से आज आना भी हो गया तो आपको मंदिर दरसन करवाते हि एं और सेम नागराजा मंदिर की कुछ अंसुनी बाते हैं और कुछ अंसुने या जो आपने कभी देखे न होंगी ऐसे सीन आपको आज इस वीडियो में दिखाऊंगा मंदिर के बहुत ही प्यारे नजारे तो बने रहे मेरे साथ और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करते और वीडियो को कंटेडियो देखें क्योंकि आपको वीडियो में बहुत बज़े आने वाला है आराम से अभी हम मातर सो या 200 मेटर के दोरी पर आये और यहां की यह खड़ी चड़ाई हमने जाना है उपर खड़ी चड़ाई एक दम चोटी पर कि मंदिर पर यहां से आपको उसाएधि जूम करकर नजारा दिखाया दे रहोगा और हमने अभी वहीं जाना है तो हम चल्ड़ाएं अपने रस्तों की तरफ और यहां आप रस्तों की हाला दे सकते उो पुरी रस्ते पर बाप पढ़ी हूए है कहीं पर जोते का थानी जितना आज हो गया है तो अभी 500 मिटर की दोरी करके यहां पर पाउं तो फिसल रहे हैं क्योंकि यह जो आइस है यह बड़ पर एकदम सक्त हो गई है यह देख सकते हूं तो पुरी कान स्ट्राइब की और यहां पर बैड़ने के लिए व्योस्ता करे किये यात्री कड़ों के लिए और यहां पर थोड़ा सा चोटा सा मंदिर भी है तो इसके दर्शन भी आपको जरूर करवाते हैं जेहू सेमनार्गर्जा जेहू कि इस रचसे में सभसे ज्याइदा दिक्कत होरी है चलने में क्याओं कि यहाँ की जो भी बार्फ है बहुत ज़्यादा हाड होरी कि एकदम तो इतनी ज़्यादा हाड़ ओने जिसे जूतों की जो ग्रिप है ना वह बननी पारी है और पाउं फिसर ले इसलिए यहां समल समल के जाना पर ड्राइब दम और यहां से भी डिट किलिमेटर और है तो पुरे दस बत कर 20 मिनिट हो गया टाइम और अभी बहुत उपर जाना है हालत खराब होगी है यहीं पर हालत इसलिए खराब हो दिया कि बर्फ की जो चादरें बहुत मोटी और बहुत टाइट हो रही है तो इस रस्ते का इन वादियों का मजा ले रहा है एक दम बढ़िया से यह देख लो तो बहुत जादा थकान भी नहीं लगी है और अभी थोड़ा सा यहां पर बैठ रहे हैं और आनन ले रहे हैं बर्व का क्योंकि यहां पर थोड़ा सा चाहूं भी है और धूबी लगी हुई है मेला लगता है तो उस टाइम पर आपको यहां बहुत जादा भीड उम्री हुई सर्दालू की नजर आएगी फिर थोड़ी देर में आपको मंदिर का नजारा भी दिखाऊंगा यहां से और फिलाल यह पेड़ यह हसीन वादिया और यह बर्व की चादरे यहां दिकत चलने के दो मिनट रेस्ट कर लेता है यह देख लो पुरे रस्ता बर्व की चादर में लेटा हुआ है लपेटा है और पिछे से यह देर अदून के दो सर्दालों लोग भी आये थे जो हमें यहां मिलें धर्मपूर के तो यह आज यहां पहली बार आये और मेरी पिछे आप क्यों नहीं पिसलते हैं अधाज आज यह बरब जम गई है इस बरब से आना थोड़ा तब हो रहा है पकड़ पकड़ कि आज़ा सामने कई पहाड जन्नत और निच्चे से आते हुए कुछ सर्दालों लोग और हमसे तो यहां से मंदिर का प्रांगण भी शुरू हो गया है हम बर्ब तो बहुत जाधा हाड ओड गए बहुत ज्यादाऊ बहुत ज्यादा पाउन गोँदर अगर बर्ब हाडी होती तो यहां पर है पानी का स्रोत उपर है मंदिर यहां पर कुछ सर्दालों गन पाउन दूब देख लो पानी यह जे देख लोayo ऒख़े बर्ब कि सिली जे हो महादmusic की देखो कैसा पृसराइए तो यहाँ पर पानी-पुणी हमने पी लिया है और अब चलते हैं अपर मंदिर की तरफ अब मंदिर भी यहां Séthryहू हो गया है मंदिर का प्रांगण तो मंदिर की प्रांगण में पहुंच गए हुम आभी थोड़ा अपनी मूच्छों को विताव दे देते हैं और बरफ यहां पूरे घुटनों तक पड़ी हुई है लेकिन हाड हो रही है जिसके बज़े से पाउं डूब ने रहे हैं इसमें प हो गया है तो यहां पर हमने अपने जूते वगड़ा सारे खोल देने और नंगे पाउं चले जाते हैं क्योंकि जुरा फिर बार यह लिए हो जाएंगे आहां पाउं बहुट जाए ठंड़ हो गया हुँए जुतों को रख देते हैं अधर हाहा इसे करते हैं तो चलिए उत्तरद्वारी का सीम नाग राजा पांच्वा धाम मैं आपका हार दिख स्वागत है इसे के साथ हमने पर्वेस कर लिया है यह आप देख सकते हो आधे हो सिम्नाग राजा बगवान की यह आप देख लो हाँ का लुक है है कि पैविझे भू जाय झाय ठंडे हो गए क्योंकि अभी तक जुराप और जूतों के वजहे से पॉप में बहुत जादा गर्मीती और अचनक से पाउं में इतनी ज्यादा सण्डी इतनी ज्यादा थन मैसूस नहीं किये पाउने है तो अब हम पहुंच गें मंदर के अंदर और मंदर के अंदर कई नजारा पूरा बर्फी बर्फ और यहां पर आपको भगवान सरी किष्टिन की फोटो गंटी पर सापने जला जाएगे तो यह मंदर और अंदर हवान की पूजा भी चल रही है तो यहां देख लीजिए पूरी बरफ और बरफ और नंगे पाउं बहुत बुरे हाल फिर भी नागराजा दिपता की किर्पा से मंदर के अंदर पहुंच के सारा कार्य संपन हो गया है बड़े प्यार से अब यहां से वाप्सी लोडने की तैयारी हमारी तो जे हो नागराजा दिपता की और अंतिम बार यहां के चलाने स्पर्थ किरपा रही कि तो दोबारा जरूर आएंगे और पाउं की जो बुरे हाल है अभी वह हम आपको इन सब्दों में और इस वीडियो में ब्यतीत नहीं कर सकते हैं जो पाउं निच्छे से एकदम बहुत ज्यादा ठंडे जे हो नागराजा दिपता की जे हो से मुखिम अब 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 बाग मत विटा गिर जाओ अब जल्दी जूतों पर चलो तो अभी जाके पाउं में तोड़ा सा जान आ गई है क्योंकि इतने ठंडे हो गएते इदर पाउं आप सोच भी नहीं सकते हो और मैं इस वीडियो में ब्यतीत भी नहीं कर सकता हूं कि इतने ज्यादा ठंडे इदर पाउं हो गएते तो अब यहां से वापसी की तरफ ते यारी है और चलते हैं यहां से अब नीचे मेदान पे जहां पर हमारी गाडियां खड़िये और वहां से अब घर की तरफ लंगाऊं तो यहीं तक था आज मंदिर के दरसन भी हो गए kाफी मेरे ख्याल एक साल बाद आये हूँ आज पांचवेदा मुख्यम में सेम नागराजा के दर्सन में करने तो यहां से आप घर के तरफ लोड़ दोते हैं और इसी के साथ जे हो सेम नागराजा देता की और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना वीडियो को सेर जरूर करना और अपने प्यारे प्यारे कमेंट जरूर करना अगर आप मेरे चैनल पर नहीं जड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और मिलता हूँ आपको किसी नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए टाटा बाई बाई लब व्यू सेम कि आप सब्सक्राइब अराम से गिन्ना अब यहां पर कमी है तो शर्प स्केटिंग की कुछ भी ऐसा सीज होते हैं अब प्लास्टिक कर था थोड़ा सा हार्ड मेटल होता तो मुझा फिसल के जाते हैं बड़ी प्यार से कि पूरे रस्ते में तो बढ़त बिच्छी पढ़ि पूरी नहीं टाइट हो रही है सूप की तो यहां पर थोड़ा सा स्केटिंग मजा हो जाता तो और बजाता है इस रुप जब टागिना पूर कि अगर अगर दो कि अगर आप कि अगर